जय माता दी। कैसे हैं आप सब दोस्तों? आ गया रक्षा बंधन का प्यारा सा त्योहार, हमारी भारतीय संस्कृति का एक ऐसा रत्न जिसकी रश्मियों में सुंदर रिश्ते झिलमिलाते हैं। दोस्तों, भाई बहन से ज़्यादा पवित्र रिश्ता तो कोई हो ही नहीं सकता और श्रावण मास की पूर्णिमा को मनाया जाने वाला यह त्यौहार अपने आप में पूरे साल भर का इंतज़ार लेके आता है। दोस्तों, आमतौर पर इसे हम भाई बहन का पर्व मानते हैं, लेकिन कई स्थानों पर और लोक परंपरा के अनुसार अलग-अलग रूप में रक्षा बंधन का त्यौहार मनाया जाता है। इस पर्व का संबंध रक्षा से है और यहाँ तक कि भगवान श्री कृष्ण ने भी रक्षा सूत्र को अद्भुत शक्ति वाला कहा है और युधिष्ठिर से कहा था कि रक्षा बंधन का त्यौहार आप अपनी सेना के साथ मनाएं, इससे पांडवों एवं उनकी सेना की भी रक्षा होगी। दोस्तों, भाई बहन का बहुत ही प्यारा सा त्यौहार है और बहनें पता नहीं कितने महीनों से तैयारियां कर रही होगी और भाई बहन के प्रेम का प्रतीक है दोस्तों। बेहद धूमधाम से और आजकल तो बड़े-बड़े फंक्शंस के रूप में कॉस्टली चीज़ों के साथ मनाया जाने लगा है। पर ध्यान रखें दोस्तों, आपकी कॉस्टली जो फंक्शंस होते हैं इसके चक्कर में सीधा साधा आपके भाई बहन का प्रेम ना ख़त्म हो जाए। हमेशा राखी एक सिंपल धागा ही बांधे अपने भाई को, ताकि आज अगर आपका समय खराब है तो कल, अ, भाई आपके पैसे के पीछे ना जाए और कल आपका बुरा वक्त आए तो आप फिर भी एक सिंपल धागा उसी प्रेम से अपने भाई को बांध सकें, आपको चांदी और सोने से जज ना किया जाए। दोस्तों, आजकल त्योहार के नाम पर बहनें बहुत ही सुंदर सुंदर और महंगी राखियां चयन कर रही है और राखी का त्योहार पारंपरिक जो नियम है उस पे गौर करना कभी-कभी भूल जाते हैं। इसलिए दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगी कि आप राखी मनाइए, बहुत सारा फैशन कीजिए, बहुत अच्छे से तैयार होइए, इसका यही मज़ा है। भाई बहनें खूब धूम धड़ाका कीजिए, नाचिए कूदिए, लेकिन कुछ तैयारियां हैं जो आपको थाली में करके रखनी है, वो गलती आप ना करें। कैसे आपको मनाना है राखी का पर्व, वो मैं बता देती हूँ आपको। रक्षा बंधन की थाली कैसे तैयार करनी है। सबसे पहले आपको रेडी कर लेना है कुमकुम। रक्षा बंधन के दिन पूजा की थाली में जिस सामग्री की सबसे पहले होना अनिवार्य है वो है कुमकुम यानी कि सिंदूर। इसका संबंध सीधा सीधा हिंदू धर्म से जुड़ा है। दोस्तों, हमारे धर्म में कोई भी शुभ कार्य करते हैं या पूजा पाठ करते हैं, सबसे पहले सिर पे कुमकुम का तिलक लगाया जाता है और ये लंबी उम्र और विजय का प्रतीक माना जाता है। इसके बाद आपको उस तिलक पे लगाना है चावल, अक्षत लगाने हैं दोस्तों। अक्षत यानी साबुत चावल। हर शुभ कार्य में इसका इस्तेमाल करना अनिवार्य होता है, इसलिए भाई के माथे पर विजय का तिलक ज़रूर लगाएं और उसके ऊपर चावल ज़रूर चेपें।
ध्यान रखें दोस्तों, अगर आपका भाई आपसे थोड़ा छोटा है तो आपको थोड़े से चावल माथे के पीछे उसके फेंक देने तिलक लगाने के बाद, और अगर आप छोटे हैं अपने भाई से तो थोड़े से चावल आपको अपने पीछे छोड़ देने चाहिए तिलक लगाने के बाद। भाई को तिलक करने के बाद स्वयं के भी माथे पर तिलक करें। और नारियल दोस्तों बहुत अनिवार्य होता है। कुछ जगहों पर तो रक्षाबंधन के दिन पूजा की थाली में तिलक करने के बाद अपने भाई अपने बहन अपने भाई को नारियल ज़रूर देती है, इसे श्रीफल कहते हैं। दोस्तों, अगर आपका भाई बहुत सारी फाइनेंशियल प्रॉब्लम से गुजर रहा है, अब हम करते हैं बात शगुन की। अगर आपका भाई बहुत सारी फाइनेंशियल प्रॉब्लम से गुजर रहा है तो देवी लक्ष्मी का ये फल कल आपको अपने भाई की गोद में ज़रूर समर्पित करना है। श्रीफल कहा जाता है, यानी देवी लक्ष्मी का फल है और ये आपके भाई के लिए तरक्की का रास्ता खोलता है। तो दोस्तों, आपको रक्षाबंधन के दिन अपने भाई को एक नारियल ज़रूर गिफ्ट करना है। और मुझे याद है दोस्तों, हम जब आज से एक दो साल पहले हम बहुत अच्छे से सजा सजा के जब हम साथ होते थे, हम ट्रे में खिलौने बना बना के लेके जाते थे छोटे छोटे गट और नारियल से। आप भी चाहें, आपके पास टाइम है तो प्लीज़ वैसे ज़रूर सजाएं और अपने भाई को गिफ्ट करें। दोस्तों, रक्षा सूत्र फिर बांधना है आपको तिलक करने के बाद। रक्षा सूत्र बांधने से शरीर संबंधी, भाग्य संबंधी जितने दोष होते हैं माना जाता है उन सभी से छुटकारा मिल जाता है। दोस्तों, रक्षा सूत्र बांधने के बाद आपको भाई बहन के रिश्ते में हमेशा मिठास बनी रहे, इसलिए भाई को मिठाई खिलाना बहुत अनिवार्य होता है, तो मिठाई साथ में ले जाना ना भूलें। Last but not the least, हम लोग पांच चीज़ों की बात कर चुके हैं। क्या क्या? कुमकुम, अक्षत, नारियल, रक्षा सूत्र, मिठाई। इसके बाद आपको आरती के लिए दीपक लेना है। दोस्तों, दीपक से आरती उतारनी चाहिए। ऐसा करना करते हैं कि भाई की बुरी नज़र उतरती है। और अगर आप चाहते हैं आपके भाई बहुत ज़्यादा बुरी नज़र से, प्रॉब्लम से गुजर रहे हैं, तो वो आरती में आप दो कपूर ज़रूर डालें। तो दोस्तों, अगर आप पूजा की थाली की तैयारी कर रहे हैं और आपके भाई को नज़र लगी है तो आपको कल दो कपूर डाल करके अपने भाई की आरती उतारनी है। और थोड़े से राई आप लेके जा सकते हैं या पीली सरसों अपने हाथों में दबा के एक पुड़िया बना करके उसमें नमक और राई रख लें और राखी बांधने के बाद उसको सात बार उसार के अपने भाई के सिर से या तो चूल्हे में फेंक दें या फिर बेसिन में पानी में बहा दें। दोस्तों, इसके अलावा भी आप कुछ ऐसे कमाल कर सकती हैं जिसको करने से आपके भाई के ऊपर आ रही सारी मुसीबतें दूर हो जाती हैं। अलावा आपको एक पानी का छोटा सा कलश या लोटी जिसे हम कहते हैं वो रखना बहुत ज़रूरी होता है। आप चाहे चांदी का लें, चाहे सोने का लें, चाहे तांबे का लें या छोटी सी मिट्टी का लें। दोस्तों, अपनी अपनी हैसियत के अनुसार रखना चाहिए। वैसे तांबे का कलश सबसे ज़्यादा प्योर माना जाता है और ये कलश पारंपरिक रिवाज के अनुसार तांबे का ही होना चाहिए। और इसी कलश के जल से जल को, जल से आपको कुमकुम को मिलाना चाहिए और फिर अपने भाई को तिलक लगाना चाहिए। दोस्तों, धर्म में, हमारे धर्म में प्रसिद्ध मान्यता के अनुसार इसी कलश में सभी पवित्र तीर्थों और देवी देवताओं का वास होता है। इस कलश के प्रभाव से आपके भाई और बहन के जीवन में सुख और स्नेह हमेशा बना रहता है और सभी परेशानियां उनसे हमेशा दूर रहती हैं। हर बहन चाहती है दुनिया की कि उसका भाई दिन दुनी रात चौगुनी तरक्की करे, इसलिए वो ना जाने क्या क्या सपने देखती है। कई बहनें तो ऐसी भी होती हैं दोस्तों जो अपने भाई को पूरा पूरा सपोर्ट करती है और अपने भाई का सपना पूरा करने के लिए खुद के सपने को भी त्याग देती हैं। ये होती है बहनें दोस्तों, बड़ी बहन अपने छोटे भाई को एक बच्चे की तरह रखती है और उसे कभी भी तकलीफ या कष्ट नहीं आने देती है। उसकी हर इच्छा को पूरी करने की वो भरपूर कोशिश करती है। अगर आपके भी भाई के जीवन में सफलता में रुकावटें आ रही है दोस्तों, तो ये उपाय जो मैं बताने जा रही हूँ वो आप कल करें, आपके भाई को जीवन में हर समस्या से निदान दिला सकता है। दोस्तों, सबसे पहली बात मैंने बताया, नज़र दोष के लिए आपको क्या लेके जाना है, थोड़ा सा राई और या काला सर, पीली सरसों ले लें और थोड़ा सा नमक एक पुड़िया बना करके सात बार उसार लें। इसके अलावा दोस्तों आपको एक कौड़ी भी आप ले सकते हैं। कोई ज़रूरी नहीं है कि आप सारे उपाय करें, जो उपाय बता रही हूँ उनमें से कोई भी एक उपाय आप करेंगे तो आपके भाई की रक्षा होगी। पूजा की थाली आपको कैसे सजानी है वो मैंने बताया ध्यान से। ये जो टोटके आप करेंगे कल वो भी दोस्तों करने के लिए उसका सामान भी आपको अपनी पूजा की प्लेट में ज़रूर रखना चाहिए। अगर आपके भाई के ऊपर मुसीबतें ज़्यादा है, कर्जा चढ़ रखा है, आप सिर्फ एक कौड़ी वाली राखी ले लें। अगर हो सके तो एक कौड़ी वाली राखी ले लें या मोली में एक कौड़ी डाल करके अपने भाई को कल ज़रूर बांधें। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि आपके भाई के जीवन में लक्ष्मी का वास हो तो आप चाहें तो कल ग्यारह या सात गुंजा की राखी भी आप अपने भाई को बांध सकते हैं। आपके भाई को फिर वो उतारनी नहीं है। कुछ लोग क्या करते हैं, गुगा नवमी वाले दिन राखियाँ उतार देते हैं, वो वो वाली राखी आपके भाई को एक साल तक पहने रहनी है, उसको उतारना नहीं है। अगले Rakhi Purnima पर आप वैसी ही दूसरी राखी अपने भाई को गिफ्ट कर सकते हैं। दोस्तों, आपको अगर आपके भाई को नज़र दोष ज़्यादा है, बहुत अजीब अजीब हरकतें करता है या बुरी लच में पड़ा हुआ है, तो कल आपको अपनी आपकी रक्षाबंधन के प्लेट में एक चीज़ लेके जानी है और वो है एक टुकड़ा फिटकरी। ध्यान रखें, फिटकरी 50 ग्राम्स से थोड़ी सी ज़्यादा ही हो, उससे कम ना हो। और अपने भाई को नज़र दोष से बचाने के लिए आपको जब आप ग्रहण में ये काम कर सकती हैं दोस्तों, अपनी रक्षाबंधन की प्लेट में इसको रख लें और अगर भाई के साथ आप रात तक रहेंगे तो रात में उतारे भाई के ऊपर से, अगर रात में नहीं रहेंगे तो सुबह ही आपको उसको भाई के ऊपर से उतार करके सात बार आपको क्लॉकवाइज डायरेक्शन में उतारना है। उसके बाद जलते हुए चूल्हे में आपको वो फिटकरी को डाल देना है। अगर चूल्हा आपके पास वैसा नहीं है जिसमें आप डाल सकें, आप गैस पे डालें, थोड़ा रिस्की ना हो, इसके लिए आप कोई मिट्टी का बर्तन या तो ले लें और उसको गेट के बाहर रख करके उसमें आग लगा सकते हैं। दोस्तों, अगर आपके भाई के ऊपर बहुत सारा कर्जा चढ़ा हुआ है, परेशान है, उन्होंने कभी मुसीबत में किसी से उधार लिया था और कर्ज में बुरी तरह डूब चुके हैं, तो रक्षाबंधन के दिन आपको सुबह सूर्य उदय से पहले उठ करके बड़ के पेड़ के नीचे उगा हुआ कोई भी पौधा, जिसे हम खरपतवार बोलते हैं दोस्तों, वो ले लेना है और अपने घर की मिट्टी या गमले में स्थापित कर देना है। फिर ये गमला, छोटा सा पौधा ले लें आप, बिल्कुल छोटे से मिट्टी का गमला ले लें, शो टाइप का हो जो आपको गिफ्ट करने में बने, और उसमें लगा करके अपने भाई को आप गिफ्ट करें। भाई से कहें कि उसको किसी बड़े गमले में ट्रांसफ़र करके ईस्ट के डायरेक्शन में रखें और ऐसा करने से दरिद्रता आपके घर से दूर होती है, आपके भाई के घर से दूर होती है और माता लक्ष्मी का वास सदा सदा के लिए उनके घर में हो जाता है। दोस्तों, इन केस आप भाई बहन एक साथ ही रहते हैं, मैरिड नहीं है, आप ये अपने घर में ये उपाय करें, अपने भाई को गिफ्ट करें और फिर उसको गमले में लगाएं। आप देखेंगे कैसे रक्षाबंधन का ये छोटा सा टोटका आपके जीवन में खूब सारा धन लेकर के आता है। दोस्तों, अगर आपके भाई के विवाहित जीवन में आजकल जो ज़माना है इसमें रोज़ डिवोर्सेस होना बड़ी नॉर्मल सी बात हो गई है, लड़ाई झगड़े पति पत्नी के दिन पर दिन बढ़ते चले जा रहे हैं, एडजस्टमेंट्स नाम की चीज़ नहीं रह गई है। ऐसे में दोस्तों आपको अपने भाई के जीवन में ये विवाहित जीवन की अड़चने हटाने के लिए एक छोटा सा उपाय करना है। अपनी पूजा की थाली में, हंसेंगे शायद बहुत लोग, हो सकता है, पर एक पुराना ताला लेकर के उस ताले की चाबी को अपने भाई के सिर के ऊपर से उतार के ग्यारह बार आपको घुमाना है क्लॉकवाइज डायरेक्शन में और रात को फिर आपको किसी चौराहे पर फेंक देना है। पीछे मुड़ कर ना देखें दोस्तों, और इससे उनके जीवन में, दाम्पत्य जीवन में संबंध चली आ रही जो भी बाधाएं हैं वो दूर हो जाती हैं। दोस्तों, अगर आपके भाई की शादी में विघ्न बाधाएं आ रही है तो ध्यान रखें, कल अपने भाई को थोड़ा सा कुमकुम के साथ साथ हल्दी का तिलक ज़रूर लगाएं और एक पीली राखी अपने भाई के राइट हैंड में ज़रूर बांधें। इसी प्रकार अगर भाई अपनी बहन को, बहन की शादी में प्रॉब्लम आ रही है तो अब भाई अपनी बहन को कोई भी पीली वस्तु अगर गिफ्ट में दे तो माना जाता है बहन की शादी बहुत जल्दी हो जाती है।
दोस्तों बहुत ही छोटे छोटे से उपाय हैं, मैं बताते जाऊं तो बहुत सारी हो जाएंगी, पर ये बात ध्यान रखें आप दोस्तों कि आप अपनी पूजा की प्लेट में जो कॉमन चीज़ें हैं ट्रेडिशनल वे में अपने भाई के साथ सामने जाएं, पूजा करें उनकी, और फिर आप देखेंगे कैसे आप दोनों भाई बहनों का जीवन स्वर्ग बन जाता है। अपने फ्रेंड्स और फैमिली से, अपने भाई बहनों से, अपने मम्मी पापा बच्चों से ये वीडियोस को ज़रूर शेयर करें, क्योंकि हमें नहीं पता कौन सी वीडियो कब किसकी लाइफ बदल दे। आज के लिए इतना ही दोस्तों, खिलखिलाते रहिए, मुस्कुराते रहिए। किसी भी तरह के प्रश्न हो प्लीज़ मुझे वीडियो के नीचे लिख के पूछ लें। और हाँ दोस्तों, सब्सक्राइब करके रखें ताकि आप और मैं आने वाले एक्साइटिंग वीडियोस के साथ जुड़े रहें, ढेर सारी बातें कर सकें। Love you all friends, take care, जय माता दी, बम बम भोलेनाथ की।